नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आए हूं कि लाइफ से जूरू ही कुछ हैं बातें, हर कोई चाहता है कि उसके बैवाई जीवर में हमेशा खुश्या रहे, कभी भी कोई भी परिशानी ना हो, अपने पार्टनर के साथ सबसे ज़्यादा समय बिताएं, और समय बिताने के साथ-साथ उससे वहे बाते शेयर करें जो दिन भर में हुई हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसी चीज़े हो जाती हैं, जिसकी वज़ा से कभी भी शेयर नहीं हो पता, लेकिन हम अगर जानना चाहे तो हमारे पुराणों में और हमारे फेंक्सुई के मताबिक हमारे आस-पास negative और positive अरुजा होती हैं, जिसकी वज़ा से हमारे जीवन पर हर पहलू पर हमारे फर्ब परता है, और उस परभाव के करण हमारे जीवन का एहम पहलू हमारे उस life से कट जाता है या फिर हट जाता जिसकी वज़ाँ से हम उस पल को एंजोरे नहीं कर पाते और उस पल के गुजर जाने के बाद हमें वह पल आसानी से याद रह जाता है कि हमारा वे पल था जिसमें हम वे बाते कर सकते थे लेकिं हमने की रही लेकिन यदि आप अपनी लाइफ को लव वर्ट के तरह बनाना चा और वर्ट जयसा प्यार भी बढ़ेगा जानते हैं आज कौन से हैं ऐसे उपाएं बैवाहिक पत्नी अपने कमरे में कभी भी टीवी ना लगाएं क्योंकि टीवी का एफेक्ट सबसे जादा उनकी लाइफ पर ही पड़ता है कभी भी अगर ठके हरे भी पती देवाएंगे तो वे हमेशे टीवी ओन करेंगे और बैट जाएंगे बस सारा समय उनका टीवी के साथ या फिर ऑफिस में आपको समय दे ही नहीं पाते तो इसलिए आप कोशिश करें कि आप अपने बैट रूमे कभी भी टीवी ना लगाएं क्योंकि जो भी उनके पास थोड़ा भी समय होगा उसमें आप अपनी बाते करें जिसकी वज़ा से आपके और उनके दोनों के विचारों के बारे में जाणने को मिलेगा और आप एक दूसरे से बाते शेयर करोगे तो हसी वज़ाओ को और अपनी जो टैंशन है दिन बर की वो सारी भूल जाओगे और कोशिश करें कि अपनी कमरे में गैजिक भी न रखें मोबाइल ऐसे प्ले वाले गेम जो आप हमेशा खेलते रहते हों तो वह भी गैजिट नहीं रखने चाहिए क्योंकि गैजिट का असर सबसे ज़्यादा आपकी लाइफ पर ही पड़ता है आप जो संबाद करने के लिए यानि कि बातालाब करने के लिए जो समय मिलता है वह सब खो देंगे और कभी बी दूसरे से बात नहीं कर पाएंगे नमबर दो बैभाई चोड़े को सबसे ज़्यादा खास क्या रखना चाहिए आपने बिस्तर का क्योंकि वह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टन पार्ट होता है आपके कमरे में जिस पे आप ज़्यादा समय मिता सकते हैं और यदि आपको बैडरूम में पलंग है वही चोड़े के लिए अगर कमरे में डवल बैड का इस तर है या फिर पलंग है उस पर हमेशा कभी भी गद्दा अलग-अलग करके ना बिचाएं हमेशा गद्दा एक ही बिचाएं जिससे पती-पत्नियों के बीच में दूरी नहीं आएगी और वहे गद्दा मरवल या सॉफ्ट होना चाहिए जिससे ही आप अपनी बातों को शेयर कर सकें और अपने पार्टर के सास्थ सबसे जादасть समय विता सकें यैं सबसे जादा आपकी जिन्दगी में माइने रखता है जिससे आपके घर में और आपके बेवाई कजीयर में खुशे आती है नमबर तीन, अपने कमरे में तलाव, जड़ने या फिर पहाडों जैसी तस्वीरे बिलकुल न लगाएं क्योंकि यह तस्वीर आपको ज़्यादा एफेक्टिट करती है और वहें आपके दिमाग में वहें स्थिती पैला करती है जिसकी वज़ा से आपके भीच में छगड़े भी हो सकते हैं आप अपने कमरे में फवारा भी न लगाएं, मच्छिया भी न रखें क्योंकि यह भी आपके जीवन बेन नेगेटिब परभाब डाते हैं तो आप कोशिश करें कि इन में से कोई भी तस्वीर न लगाएं जो पानी से लेडिड हो जिसमें भैता हुआ कुछ हो जिसकी वज़ा से आपके जीवन की जो इमोशन है वो सारे के सारे बाहर निकल लाते हैं और उससे आपके जीवन में और पार्टनर के बीच में जितने भी एमोशन एक साथ रहते हैं वह सारे के सारे आपसे दूर हो जाते हैं तो आप कोशिश करें कि ये तस्वीरे बिलकुल न लगाएं पर चार फैंक्सवी की अनुसार आप कभी भी सिंगल कुरसी या फिर सिंगल बर्ट्स की फोटो बिलकुल न लगाएं क्योंकि वह आपके बीच में अकेलेपन को महसूस करती हैं जिसकी वज़ा से आपको अपने पार्टनर का सार्थ भी पसंद नहीं आता तो आप कोशिश करें कि सिंगल वर्ट्स या फिर सिंगल कुरसी की तस्वीर कमरे में या बैडरूम में बिलकुल न लगाएं हमेशा अगर तस्वीर लगानी हैं तो हमेशा जोड़े के साथ लगाएं या फिर जानवर की हो या फिर कुरसी की जो भी फोटो लगा रही हैं वे हमेशा हस्ती हुई होनी चाहिए परसंचीत होनी चाहिए अपनी जिंदिके को एंजॉयवल होनी चाहिए और हमेशा जोड़े में होनी चाहिए चाहे वे वे तरस्पीर हो या फिर मूर्दी हमेशा जोड़े में ही खरीदें और जोड़े में ही अपने बैडरूम में लगाएं जिससे आपके बैवाई जीवन में खुशियां आएंगी और आपका जीवन भी खुशाल रहेगा निवर पाँच यदि आपका बैडरूम इस तरह से बढ़ता है कि आपके खिड़की के सामने आपका पलंग पड़ता है तो उसके लिए आप कोशिश करें कि खिड़की और आपके विस्तर के बीच में एक परदा जरूर हो जिसे कि आपके बीच में नकारात्मक परफाब ना आए और आपका तनाव भी दूर है क्योंकि अगर आपका पलंग और खिड़की बिलकुल एक दूसरे के सामने पड़ते हैं तो वहे आपके बीच में तनाव पहला करता है और तनाव होने से आपके बीच में मनमुटाब होगा जिससे लड़ाए छगड़े होगे तो वहे आगे तक बढ़ जाएंगे तो आप कोशिश करें कि उस पीच में आप परदा डालें जिससे नकारातमक चीजे दूर हो जाएंगे और आपके वीच में सकारातमक ताएगी एक दूसरे को समझने के लिए सबसे जादा इंपोर्टेंट जगा आपका बैडरूम ही होता है जहां पर आप एक दूसरे को समझ सकते हैं जान सकते हैं उसकी फीलिन को समझ सकते हैं और आप एक दूसरे से बाते भी शेयर कर सकते हैं तो इसलिए कहा जाता है कि आपने बैडरूम को एकदम संजो कर रखें जिससे आपके जीवन में खुशियां आए और कोई भी परिशानी ना आए तो यह है वह कार है यदि आप अपने बैडरूम में करते हैं तो आपके बैडरूम में खुश हाल रहेगा बैवाई जीवन खुश रहेगा खुश नुमार रहेगा और लव लाइफ बहुत ज्यादा स्टॉंग हो जाएगी मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइ करना ना भूलें